जय मातादी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे योट्यूब चैनल में दोस्तों, 24 मई से 29 मई के बीच में सिहिंग राशी वाले लोगों के लिए गुरू और मंगल की दरस्टी चंद्रमा पर रहने वाली है जो की बहुत ही अच्छे दोशुब योग बना रही है और इन शुब योगों का परभाव, बाकी नक्षत्रों का परभाव भी सिंग राशी के लोगों पर कुछ खास ही होने वाला है लेकिन खास के साथ कुछ सावधानिया भी रखनी होंगी इसके अलावा इन दिनों में बहुत से ऐसी परिवर्तन होंगे जो इस महीने को खास बनाते हैं इस महीने के अंतिम दिनों को खास बनाते हैं तो उन सबी चीजों के बारे में हम जानेंगे कि ये योग किस तरह से आपके लिए फायदे मंद हैं और साफधानिया क्या है जो बहुत जरूरी है तो सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में विस्तार से बस अंत तक हमारे साथ जुड़े रहें और एक छोटा सा एक निवेदन है आपसे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो नीचे जो लाल सब्सक्राइब का बटन है उस तक सबसे पहले पहुंच सकेंगे तो अब चलिए बात करते हैं हम इन योगों के बारे में और इनके पढ़ने वाले प्रभावों के बारे में तो 24 मई यानि 23 मई की रात्री से 24 मई से ये योग बनेंगे और गुरू और चंद्रमा की जुद्रस्टी होती वो चंद्रमा पर रहेगे अब और कौन-कौन से परिवर्तन है तो 26 मई को बुद्वी वक्री होने वाले हैं वर्षब रासी में चल रहे हैं चतुर ग्रही योग बना हुआ है चार ग्रह एक साथ बैठे हैं इसके अलावा 26 मई को चंद्र ग्रहन भी होगा और ये पोनी माती थी भी है जो की 28 मई को अपनी राशी बदलेंगे और मिथुन राशी में आ जाएंगे जैसे ही शुक्र वर्षब राशी से निकलेंगे मिथुन राशी में आएंगे तो वो जो वर्षब राशी में चतुर ग्रही योग बना था वो तूट जाएगा अब यहां तीन ही ग्रह बचेंगे जल्दी राशी बदलने वाले ग्रह तो इनका प्रभाव भी जल्दी ही देखने को मिलता है सेंग राशी के हम बात कर रहे हैं अब यह जो समय होगा यह कैसा होगा तो एक तो यह समय आपको आराम पहुचाएगा और एक मानसिक शांती देगा आपको और अपने व्यक्तिगत कारियों को करने की बजाए आप अपनी अंदूरनी जो शक्तिया है व्यक्तिगत कारिया तो आप यहनी करेंगे ही लेकिन उसके साथ अपनी जो अंदूरनी शक्तिया है जो आपको एक पॉजिटिवीटी देती है जो आपको motivate करती हैं, उनको आपको समेटना है, उनको आपको जागरत करना है, किस तरह से आप motivate हो सकते हैं, भविशा संबंदी कुछ योजना है, उनके आप उनके लिए मेहनत करेंगे, मनन करेंगे, चिंतन करेंगे, अब योजना जह हैं, उनको मनन करना, चिंतन करना बहुत अच्छी चीज है लेकिन ध्यान जादा तर अपना काम काज पर रखें ये समय अपने कारशेत्र पर अधिक ध्यान देने की भी आवशक्ता होगी लेन देन करते हैं रुपे पैसे संबंधी आप ऐसे कुछ कारे से जुड़े हुए हैं जो आप प्रति दिन रुपे पैसे का ल लेने जा रहे हैं तो सोच समझ कर लें क्योंकि विरोधियों की गतिविधियात तेज हो सकती हैं जो आपके लिए थोड़ी बाहरी पढ़ सकते हैं तो थोड़ा सा ध्यान रखना है आलत से आएगा काम करने में आप सोचेगे कि आज का काम आप कल करें तो इस तरह के आलत से से भी दूर रहना है आपको वरना हाथ आया आपसर निकल जाएगा और कहता है ना कि जो आपसर निकल गया वो निकल गया फिर वो वापस नहीं आ सकता क्योंकि गुजरा समय कभी वापस नहीं आता इस दोरान किसी भी तरह का ऐसा वैवार ना करें जो आपकी छवी पर नकर प्रियता बढ़ेगी यानि इस राशी के लोग राजनीती के लोगों से ज़्यादा मिलेंगे जुलेंगे उनके बीच में बॉन्डिंग अच्छी होती बनती दिखाई देगी पारिवार का वातावरन भी बड़ा खुश में रहेगा सुख में रहेगा सुहार्द पून जिससे मन भी प्रसन रहेगा तो कुछ ऐसी इस्थितियां भी निर्मित होंगी अगर आप अपनी कामकाद से जुड़ी हुई को यात्रा इन दुनों में करते हैं तो वहां से अच्छी सा फलता आपको मिलने के योग बने हुए हैं आर्थिक धन वरद्धी के शुबसन दिखें यह सबी चीज़ें जो एक दूसरे से मिले होती हैं अब जब आप इस्तितियों पर ध्यान देते हों चलेंगे धरे बनाते हों चलेंगे तभी आपकी स्तितियां आपके फिवर में आती हैं कारेशित्य में आपने तकलीफे उठाई हैं आपने बड़ी महनत की है तो सम्रदी आपको मिलेगी लेकिन सावधानिया भी रखनी है आप कुछ चीजे हैं जैसे घर में अगर आपके बच्चे हैं और बच्चे की किसी समस्या को लेकर ठोडाता ना हो सकता है और समस्या को सुल जाते समय आपको ये ध्यान जरूर रखना हुआ कि आपका कोई भी निर् दनीने है और गुसे पर तो खासhand āम्रूर रखना है शान्त चित होकर समाधान निकाले शान्त चित से समाधान सही निकलता है तिन चीजों का ध्यान रख कें बच्चों की घटी विदियों पर भी ध्यान रख क्योंकि आज कर बच्चे घर में है मोबायल जादा यूस करते हैं तो उनकी संगती और उनकी गतिविदी इन सभी चीजों पर आपको देहन रखना होगा दामपते जीवन में जीवन साती का सहयोग मिलेगा मनुबल को बढ़ाएगा आपका जीवन साती जिससे एक अंदर पोजिटिविटी का विकार होगा और कोई पारिवारे के गलत फहिमी चल रही थी तो उसको भी दूर करने का प्रियास करेंगे और निशित रूप से आप दूर भी कर पाएंगे प्रेम प्रसंगों के लिए अच्छा समय है लेकिन जादा भावुक होना अच्छा नहीं होगा अब स्वास्थेक की बात करते हैं तो जो मौसमी बिमारियां हैं खासी हुआ जो गाम हुआ इस तरह की बिमारियां थोड़ा परिशान कर सकती हैं तो यहां सावधाने रखें समय पर दवाया लें खानबान पर विशिज द्यान रखें ताकि किसी भी तरह की परिशानी को होने से आप बचा सकें चंदर ग्रहन का प्रभाव है उसके उपर हम वीडियो पहले ही बना चुके हैं जो उपाय है वो आपको करने हैं अब शुक्र का प्रभाव जो है तो शुक्र आपके ला भाव में आएंगे आपके इकादस भाव में आएंगे और ये जो शुक्र का प्रभाव होगा ये आपकी मेहनत को कड़ा बनाएगा और आये में भी व्रद्धी कराएगा अच्छा फाल दिलाएगा आपको ऐसा फालता करने वाला होगा संपूर्ण जानकारी नेक्स वीडियो में आपको ज़रूर मिलेगी कि शुक्र किन-किन चीज़ों के लिए आपके लिए फाइदेमंद साबित होने वाला है उन चीज़ों के लिए आपको ध्यान रखना है बाकी ये समय कुछ अच्छा करने के लिए भी है औ और हमारी इस वीडियो को जदे से जदे लाइक करें शेयर करें